Hello everyone, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग Fasteners के बारे में डिस्कस करेंगे। ये हमारा सेकंड पार्ट है। इससे पहले हम लोग एक फर्स्ट पार्ट बना चुके हैं जिसमें हमने थोड़ा इंट्रोडक्शन डिस्कस किया था कि एक्चुअली Fasteners होते क्या हैं और कितने टाइप के हमारे Fasteners होते हैं। तो एक शॉर्ट SUMMERY हमने डिस्कस करी थी और स्नैप बटन और वेलक्रो टेप हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो लेफ्ट ओवर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। थर्ड आता है हमारा बटन। तो बटन क्या होते हैं? जैसे कि और Fasteners होते हैं हमारे ओपन और क्लोज करने के लिए काम आते हैं हमारे garment को, इसी तरीके से बटन होता है। तो आइए रीड आउट करते हैं। Buttons are inarguably the oldest and most used of all fasteners. तो बटन जो है हमारे बहुत ही ओल्ड और मोस्ट यूज Fasteners हैं, यानी कि जो बहुत पुराने टाइम से इस्तेमाल होते आए हैं और सबसे ज़्यादा इनका उपयोग किया जाता है। हाँ, मुझे पता है कि बटन कई प्रकार के होते हैं, कई अलग-अलग तरीके से उनका यूज़ किया जाता है। हाँ, आप सही हैं, बटन कई तरीके से यूज़ किए जाते हैं। एज अ डेकोरेटिव पर्पज़ भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं और एज अ फंक्शनल पर्पज़ भी हम इसको यूज़ करते हैं। लेकिन ये बहुत पुराने टाइम से चलते आ रहे हैं। इसका हर साइज़ होता है, छोटे से बड़े तक का सब साइज़ इसमें मिलते हैं और ये भी कई वेरिएशन में पाए जाते हैं। They are mostly made of plastic, but you also get buttons in metal, wood, seashell. तो ये जो हमारे buttons होते हैं, जैसे मैंने आके आपको बताया अभी कि बटन के कई सारी वेरिएशन होती हैं। तो बटन जो है वो हमारा मेटल में भी पाया जाता है, यानी कि और मेटल यानी कि जो हमारा लोहे सा लुक का होता है, और वुड यानी कि जो लकड़ी का होता है, और सी शेल जो सी शेल के भी पाए जाते हैं। फैब्रिक के भी buttons पाए जाते हैं। कई तरह के कई सारी वेरिएशंस होती हैं बटन की जो पाई जाती है। लेकिन जो पुराने टाइम से चलते आ रहे हैं वो है हमारे शर्ट बटन, यानी कि जो हमारे प्लास्टिक के buttons होते हैं। The two kinds of buttons classified as per how they are applied to the fabric are first sew through buttons and second shank button. हमारे जो buttons हैं नॉर्मली जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। वो फर्स्ट जो है कि जो नॉर्मल सिले जाते हैं, जैसे कि हमारे प्लास्टिक buttons होते हैं, और सेकंड आते हैं हमारे शैंक बटन। शैंक बटन यानी कि जिसमें एक लूप सा बना होता है नीचे की side. The sew through buttons have two or more holes in it through which a thread is inserted to secure it to the fabric by hand sewing or machine sewing.
इसको हम मशीन से भी सिल सकते हैं और हाथ से भी सिल सकते हैं। इनकी मशीन्स के बारे में आपको लोगों को मैंने अपनी पिछली वीडियोस में बताया हुआ है, तो आप वहां जाकर भी चेकआउट कर सकते हैं कि ये किस टाइप की मशीन्स होती हैं। उसमें मैंने पिक्चर भी शो की हुई है कि बटन होल मशीन और बटन फिक्सिंग मशीन किस टाइप की दिखने में होती हैं, तो आप वहां जाकर भी देख सकते हैं और एक बार रीड आउट कर सकते हैं और सुन सकते हैं मुझे, और फिर आप यहाँ पर आकर कंटिन्यू कर सकते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो बटन जो हैं वो हमारे दो होल, जो हमारे नॉर्मल स्यू buttons होते हैं वो दो टू होल और फोर होल buttons होते हैं, इससे ज़्यादा उनमें बटन होल नहीं होता है। तो ये हमारे मशीन के थ्रू भी लगा सकते हैं हम और हाथ से भी लगा सकते हैं। They are different type of buttons available. तो कई तरह के डिफरेंट डिफरेंट buttons अवेलेबल होते हैं। हमने कुछ काइंड ऑफ buttons ऊपर बताए थे मैंने आपको, जैसे वुड, मेटल और सीशेल, लेकिन उनमें भी कई सारी वेरिएशंस होती हैं, तो आइए वो पढ़ते हैं। Wooden buttons, metallic button, leather button, fancy button, shirt button, cardigan button, coat buttons, press button, cloth buttons, printed buttons, lac button, pearl button, wax button. तो जो हमारा वुडन बटन होता है वो लकड़ी का बना होता है, मेटेलिक मेटल का बना होता है, और लेदर बटन जो लेदर के बने होते हैं और लेदर पे उपयोग किए जाते हैं, वो हमारे मशीन से ही लग सकते हैं। जो लेदर buttons होते हैं उनको हम हाथ से नहीं लगा सकते। जो लेदर बटन होते हैं वो हमारे जीन्स में भी पाए जाते हैं, डेनिम की जीन्स होती है या नॉर्मल कोई भी जीन्स होगी उसमें भी हम उनको पा सकते हैं। फैंसी बटन यानी कि जो एज अ डेकोरेटिव पर्पज़ हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको अपने पिछले पार्ट में बताया था कि जो हमारा फ्रॉक बटन होता है, चाइनीज़ फ्रॉक फास्टनर जो होता है, वो हमारा फैंसी बटन के अंदर आता है। शर्ट बटन हमारे नॉर्मल buttons होते हैं, उनमें एक शाइन होती है और वो टू होल और फोर होल्स के होते हैं। वो नॉर्मल बटन से थोड़े से बड़े साइज़ में होते हैं according to shirt. Cardigan buttons यानी कि जो कार्डिगन में लगाए जाते हैं उसमें फिर वो वुडन भी आ सकते हैं और कलरफुल buttons भी आ सकते हैं। कोट बटन हमारे थोड़े से बड़े होते हैं, मेटलिक काइंड ऑफ buttons होते हैं। प्रेस बटन यानी कि जो हमारे स्नैप बटन होते हैं, आपको मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था मैंने स्नैप buttons किस टाइप के होते हैं, तो वो हमारे प्रेस बटन भी कहलाते हैं। Cloth buttons, printed button, printed button जिन पर प्रिंट होता है, एक शाइन होती है, ऐसा लगता है कि जैसे एक काइंड ऑफ बलून है उसके ऊपर, तो वो प्रिंटेड बटन होते हैं, उसमें प्रिंट छपा होता है और ऊपर से एक ग्लॉसी मेटल लगाया हुआ होता है, ग्लॉसी मटेरियल होता है, जिसकी वजह से वो शाइन करती है जो प्रिंट होता है। Lac button, pearl button, pearl button हमारे मोतियों के बटन होते हैं, वैक्स बटन जो वैक्स के बने होते हैं।
देन आता है हमारा shank button. Shank button have a plastic और metal shank which raises the button slightly off the fabric and gives room for the button to get under without staining the fabric. तो ये देखिए, ये तो है हमारा शर्ट बटन। ये हमारे फोर होल्स भी होते हैं और सिंगल होल, दो टू होल्स भी होते हैं। देन ये आता है हमारा शैंक बटन, जो कि हमारे कोट में भी लगता है, कार्डिगन में भी लगता है और इस टाइप के काफ़ी सारे होते हैं, लेकिन ये थोड़ा मेटलिक में है तो ये है आपका कोट बटन। ये हमारे शैंक बटन होते हैं। देन आती है हमारी जिपर यानी कि चैन। आज के टाइम में काफ़ी ट्रेंड में है जिपर और ज़्यादातर सब लोग इसी टाइप के गारमेंट्स को वियर करना चाहते हैं जिसमें जिप होती है, क्योंकि इससे फिटिंग अच्छी आती है और इजीली क्लोजिंग भी होती है। हम आप, हम इसको इजीली क्लोज कर सकते हैं और लॉक भी कर सकते हैं। बटन में काफ़ी टाइम लगता है, हुक में भी काफ़ी टाइम लगता है। जिप एक ऐसा फास्टनर है जो बहुत ही क्विक फास्टनर है, बहुत ही जल्दी काम करता है। Zipper I think is the most popular fastener for kids and adults alike. I should I like the sound it makes zip and I bet the kids do too. तो ये जो जिपर होती है ये बच्चों की, बड़ों की, बूढ़ों की, सबकी ड्रेसेस में, सबके गारमेंट्स में मिलेगी। ये जिप भी हमारी कई प्रकार की होती हैं, लेकिन इसकी जो बेसिक होती है टाइप वो विजिबल और इनविजिबल होती है, यानी कि जब हम जिप लगाते हैं तो वो विजिबल होती है और एक जो इनविजिबल होती है वो लगाने के बाद पता ही नहीं लगती, वो इस तरीके से लगाई जाती है कि वो दिखती ही नहीं है और सेम कलर की हो तो बिल्कुल भी नहीं दिखती। सिर्फ एक लाइन पता लगती है कि यहाँ से एक लाइन जा रही है, यहाँ पर एक अटैच है कुछ समथिंग, लेकिन इतना नहीं पता लगता, बहुत डीपली देखोगे तो पता लगता है। तो जो जिपर है वो हमारा बहुत ही पॉपुलर फास्टनर है, जैसे मैंने आपको बताया अभी कि जिपर जो है सबसे क्विक फास्टनर होता है, इसलिए ये काफ़ी पॉपुलर फास्टनर है। तो ये देखिए आप पिक्चर में देख सकते हैं, ये हमारी इनविजिबल है और ये हमारी विजिबल है। दोनों आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं। जो इनविजिबल है इसमें सिर्फ एक लाइन दिखाई दे रही है, लेकिन जो विजिबल है इसमें आप उभरा हुआ देख सकते हैं, जैसे कि हमारी ये वाली है। लेकिन जो इनविजिबल होती है इसको अगर जो आपकी विजिबल नॉर्मल जो चैन होती है अगर आप इसको पलट देंगे, जिस तरीके से ये दिखती है उस तरीके से हमारी इनविजिबल जिपर होती है। आइए अब इनके कुछ पार्ट्स पढ़ते हैं, जैसे हमने बटन के बारे में पढ़ा। फर्स्ट है क्लोज्ड एंड जिपर, जैसे कि हमारा ये हो गया बटन स्टॉपर। यहाँ पर ये बटन स्टॉपर होता है, यानी कि जो हमारा स्लाइडर होता है, जो पुलर होता है, वो ना निकले अपनी जगह से, इसलिए यहाँ पर एक स्टॉपर लगाया होता है। तो जो हमारी क्लोज्ड एंड जिपर होती है वो हमारी इसी टाइप की दिखती है।
Separating zipper. Separating zipper, this zipper has both ends open with one slider. They have a hook, a box and pin mechanism at the bottom which can be used to attach the zipper teeth. If you can use this type of zippers on jacket construction, clothing, coats, sweatshirts, hoodies, blouses, vest where the whole two parts have to be open. तो ये देखिए हमारी ये है सेपरेटिंग जिपर, यानी कि सेपरेट यानी कि अलग हो जाना, अलग अलग पार्ट हो जाना। तो सेपरेट जिपर, ये हमारी दो जिपर होती हैं, ये अलग अलग हो जाती हैं, जैसे कि आपकी जैकेट में होती है। आप इसके पुलर में देख सकते हैं एक स्पेस रहती है, और आप इसमें देखेंगे कि यहाँ पर एक मेटल लगा हुआ होता है जो हम इसके अंदर डालते हैं और जिस फिर ये हमारी चैन हम इजीली बंद कर सकते हैं। तो ये हमारी सेपरेटिंग zippers होती हैं। देन आता है हमारा इनविजिबल जिपर। जैसे कि मैंने अभी ऊपर बताया कि वो सिर्फ एक लाइन की तरह दिखती है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता। तो आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं सिर्फ एक लाइन दिखाई दे रही है, क्योंकि ये मैचिंग की है इसलिए सिर्फ एक लाइन दिखाई दे रही है। तो ये हमारी इनविजिबल जिपर है, यानी कि जो दिखाई नहीं देती कपड़ों में लगने के बाद। देन आती है हमारी टू वे सेपरेटिंग जिपर। तो ये है हमारी two way separating zippers. Then आती है मेटल तीत जिपर, यानी कि जिसमें मेटल लगे होते हैं, जिसके तीत में मेटल लगे होते हैं। तीत क्या होता है, ये जितने भी ये आ रहे हैं ये हमारे तीत हैं। तो ये जो तीत होते हैं ये मेटल के होते हैं, इसलिए इसको मेटल जिपर बोला जाता है। मैं आप लोगों को यहाँ पर ज़्यादा डिटेल में नहीं डिस्क्राइब कर सकती हूँ कि कितने प्रकार की जिप होती हैं, इसलिए मैं शॉर्ट फॉर्म में आप लोगों को with the help of pictures सारी टाइप की zippers दिखा रही हूँ, कितने टाइप की zippers होती हैं। देन आती है मॉल्डेड प्लास्टिक जिपर। ये प्लास्टिक की जिप होती है, इसमें हमारा जो ये लगा होता है पुलर और स्लाइडर, ये हमारा मेटल का होता है, लेकिन जो इसके तीत होते हैं वो हमारे प्लास्टिक के होते हैं, ताकि जो जैसे कि बच्चे होते हैं उनकी गारमेंट में इस टाइप की जिप लगी होती है ताकि उनके स्किन को हार्म ना पहुँचे। बहुत सेंसिटिव स्किन होती है तो कटने का डर रहता है, इसलिए इस टाइप की जिप उनके गारमेंट्स में लगाई जाती है। देन लास्ट आती है हमारी लैपेड जिपर। लैपेड जिपर यानी कि जो हाइड की जाती है ऊपर से। आप देख सकते हैं इसमें एक ऊपर से लैपेड लगाया गया है, जिसकी वजह से हम इस जिप को हाइड कर रहे हैं। ये पहले के टाइम पे इस टाइप की जिप ही चला करती थी, या आप कह सकते हैं कि जो पैंट होती है उनमें भी इस टाइप की जिप ही यूज़ की जाती है, जो ट्राउज़र्स होते हैं उनमें। हालांकि अब और किसी फैशनेबल garment में और ओकेजनल garment में इस टाइप की जिप का यूज़ नहीं किया जाता, इनविजिबल जिप का ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और लैपेड जिपर हमारी नॉर्मल पैंट में हो गई, जीन्स में हो गई, इस टाइप के गारमेंट्स में नज़र आएगी आपको।
तो आपकी जो zippers हैं वो यहीं पर ख़त्म होती हैं। देन आता है हमारा मेटल हुक एंड आई, यानी कि जो हमारे हुक होते हैं और आई होते हैं। आप सब लोग जो मैरिड मैरिड लेडीज़ हैं और जो नॉर्मल भी ये वियर करती हैं गर्ल्स, तो ये जैसे आपकी चूड़ीदार पजामी होती है उसमें नीचे की साइड लगे होते हैं हुक और आई। तो ये हुक और आई क्या होते हैं? They are two types of closures for hooks. ये दो टाइप के क्लोजर्स होते हैं जिसको हम हुक बोलते हैं। Eyes which are made with threads and those which those which are metallic. तो ये दो होते, दो हुक होते हैं। एक तो बनता है हमारा थ्रेड की मदद से जिसको हम आई बोलते हैं, और दूसरा होता है मेटेलिक जिस जो हुक होता है। Thread eyes and small metal eyes are usually stitched on ladies garments and the metallic fasteners are seen on men's trousers. जो मैन ट्राउज़र होते हैं उसमें आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन बहुत ही कम होता है कि जो मेल garment में हमारे हुक एंड आई मिले। जिपर ज़्यादा होती है, जिपर है, बटन है, इस टाइप के Fasteners ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे मेल गारमेंट्स में। लेकिन जो हुक और आई होता है वो सिर्फ और सिर्फ फीमेल गारमेंट्स में, वो भी जो ब्लाउज़ होता है उसमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। हुक लगाने में क्योंकि टाइम लगता है इसलिए हर कोई हुक लगाना पसंद नहीं करता, और हर garment का अपना अपना डिज़ाइन होता है, अपना अपना क्लोजिंग होता है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम Fasteners को यूज़ करते हैं। ऐसा नहीं है कि हम हर जगह हुक और आई को यूज़ कर दें। They are used on overlapping और edge to edge fastening where there is a lot of strain. तो ये ओवरलैपिंग की जाती है, यानी कि पहले हमारा आई बनेगा, जैसे हम बटन को करते हैं, बटन तो हमारा क्रॉस हो जाता है, लेकिन जो आई और हुक होता है वो ओवरलैप किया जाता है, ये एज टू एज लगाया जाता है। These small closures are arranged in rows and they mostly help in distributing the stress on seams like in the back of bras. ये हमारी ब्रा में भी मिलती हैं और ब्लाउज़ में होती हैं। तो इसका क्या काम होता है कि ये एक सीरीज़ में लगी होती हैं, एक रो में लगी होती हैं, ताकि जो डिस्ट्रीब्यूशन है स्ट्रेस का, यानी कि अगर हम किसी भी garment को क्लोज कर रहे हैं तो उस पर स्ट्रेस आता है, नॉर्मल सी चीज़ है, तो जो स्ट्रेस आता है उसको इक्वल भाग में डिवाइड करने के लिए हमारे हुक का उपयोग किया जाता है। On overlapping spaces the hook is one the upper overlapping edge. तो देखिए ये पिक्चर है आपकी, जिसमें आप ये है हमारा आई और ये है हुक।
कई बार लोग इस टाइप का हुक, इस टाइप की आई का उपयोग नहीं करते हैं, वो थ्रेड से बनाते हैं इस तरीके से। कई कई बार पहले इस तरह से स्टिच की जाती है, फिर इसमें बटन होल की तरह इसको लॉक किया जाता है, तो ये हमारी आई बन जाती है। तो ये आई हमारी दो तरह की होती है, एक मेटेलिक और थ्रेड से भी हम इसको बना सकते हैं। You should space and mark the position of the hooks and eyes with a gauge for accuracy. जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि गॉज एक टूल होता है जिससे हम मार्क करते हैं। तो कई जगह ऐसी होती है जहाँ पर हम इंच टेप का उपयोग नहीं करते, गॉज एक ऐसा टूल होता है जिसमें ऑलरेडी मेजरमेंट्स होती हैं इक्वल लेवल पर, हम उसका उपयोग कर कर और मार्क कर सकते हैं। तो हमें जो बटन होते हैं, हुक होते हैं, इन पे एक इक्वल मेजरमेंट चाहिए होती है, इक्वल गैप स्पेस चाहिए होता है हर एक फास्टनर के बीच में, तो वो हम गॉज की मदद से दे सकते हैं, गॉज टूल की मदद से दे सकते हैं। तो इक्वल लेवल पर ही हमें अपने हुक और आई लगाने चाहिए। तो आई होप कि आप लोगों को हुक और आई अच्छे से समझ आ गए होंगे, और buttons भी और zippers भी। तो ये आज हमने तीन टाइप के Fasteners पढ़े, बटन, जिपर और hook and Eye. तो आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो। फिर भी कोई प्रॉब्लम लगती है तो मुझसे बताइएगा। सो आई होप कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है, लेकिन फिर भी आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मेरी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप वहाँ पर जाके मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है जिसमें जाके आप देखेंगे कि वहाँ पर मेरी insta आईडी का लिंक मैंने शेयर किया हुआ है।
अदरवाइज़।
अदरवाइज़ मैं वीडियो में भी साथ के साथ शेयर करती हूँ अपनी आईडी का नेम, जिस ना ए नाम नेम से मेरी आईडी होती है। आप वहाँ से भी नेम लेके आप एंटर करेंगे तब भी मेरी आईडी खुल जाएगी। अदरवाइज़ नीचे लिंक तो होता ही है, उस पर एकदम क्लिक करेंगे तो आईडी मेरी खुल जाएगी। आप वहाँ पर जाकर मुझसे कोई भी क्वेश्चन या किसी भी तरह की आपको क्वेरी है वीडियो से रिलेटेड या उस कंटेंट से रिलेटेड, आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे और समझ में आए, और जो भी क्वेरी हो वो आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। सो थैंक यू. आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को। Bye bye.